ओके अलो फ्रेंड किसे हुआ आप सब में हूँ वीसी और आप देख रहें Bounty Invest YouTube चैनल इस वीडियो हमें हम उजीवन Small Finance IPO के पर बात करेंगे उसकी डिटेल देखेंगे और बात में financial देखेंगे अगर हमें financial अच्छे लगे तो हम आपको बताएंगे लाश्ट में आपको इसम financial कौन सी डेट पर यह आ रहा है कब यह close हो रहा है वो सब इस वीडियो में और दोस्तों अभी तका आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजो में घंटे वाल होने वाल है 4 December को यह close होने वाल है बाद में फ्रेस issue कितना है वह देख लेतो सिक सद्रेट सेवन्टिफाइव करोड़ा प्रेस शीउ यह बाद में face value कितनी है तो 10 रुपीस की face value हे बाद में issue price कों सा है कौन सी price पिय आने वाल है तो 36 to 37 की price पिय आने वाल है बात में market loot कितन पर लिश्ट होगा अब हम देख लेते कब आपको मिलेगा ओंसी डेट पी लिश्ट होगा वह सब in simple time table देख लेते तो बीड ऑपनिंग कब होगा second December को close कब होगा fourth December को बाद में यह सब finish हो जाने के बाद allotment की process कब होगी तो 9 December को यह process होगी, बाद में refund कब मिलेगा, 10 December को refund मिल जाएगा, मतलब आपके bank account में जो पेसे है, वो क्या आए कि refund हो जाएगा, अगर नहीं मिला, अगर मिला तो उसमें से cut जाएगे, बाद में credit offset to debit account, मतलब आपके debit account में कब आएगे, तो 11 December को यह आपके debit account में आ जाएगे, बाद म listing कब होगा, तो IPO listing होगा 12 December को, तो यह हो गई सब detail, और आप minimum एक lot apply करोगे, तो 14,800 इसकी price रहेगी, maximum आप 13 lot apply कर सकते हो, तो उसकी price रहेगी, एक लाग बान भी आजा, तो यह हो गई इस IPO के detail, अब हम इस IPO के financial देखते हैं, अगर हम है financial अच्छे लगे, तो definitely हम इसको apply करें तो हम year to year देख रहें, तो आपको total asset में एक increment दिख रही है, जो कि एक अच्छी बात है, बाद में total revenue की बात करें, तो उसमें भी increment दिख रहे है, वो भी एक अच्छी बात है, बाद में profit after tax की बात करें, तो उसमें भी एक अच्छी खासी उच्छल देखने को मिलें, जो भी एक अच्छे बाद में, बाद में EPS देखे, तो 2018 में 0.05 का EPS था, वो increase होके 1.20 का increase हुआ 2019 में, तो अभी हमारा जो जून वाला quarter गया है, उसमें क्या हुआ वो देख लेते, तो आप क्या है कि total asset देख रहे हैं, तो आपको एक increase दीख रहा है, बाद में total revenue तो यह क्या है कि quarter क है, इसलिए आपको कम दिख रहा है, लेकिन आप year to year इसको क्या है कि combine करोगा, तो मेरे को लगता है कि 2020 में यह increase हो जाएगा, बाद में profit after tax भी अभी तक यह single counter का है, तो यह अच्छा है, बाद में EPS था 0.66, इन simple में final से देखो, तो मेरे को बहुत अच्छे लग रहे है, त अच्छा नहीं हुआ, तो नहीं करेंगे, लेकिन मेरे को लगता है, सब्सक्रिप्शन भी अच्छा होगा, इन simple आप इसमें apply कर सकते हो, लेकिन अगर safe side रहना है, तो last day तक wait करो, अगर अच्छा सब्सक्रिप्शन होता है, तो इसमें आप apply कर सकते हो, हमारी तरफ से 90% positive chance ह अप जाएगा listing gain, इसमें आपको देखने को मिलेगा, तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो IPO के उपर, अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगए, तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज, हर दिन लेते आते, हम क्या है कि येंक बोले चाहिए, तो simple सा तरिका है, आप अमारी इस channel के साथ जूर जाएए, चलिया मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तक के लिए टटा, goodbye, जाई हिन